सुशान्त के फैंस की ट्रोलिंग से परिशान हुई अंकिता लोखंडे बोली आप मेरी कहानी नहीं जानते इसलिए मुझे ब्लेम मत कीजिए अंकिता लोखंडे ने सोशल मीडिया पर अपना गुस्टा जाहिर किया है वह सुशान्त सिन्ग राजपूत के फैंस द्वारा मिल रहे नफरत भरे कमेंट से परिशान है अंकिता ने इंस्टाग्राम लाइव सेशन में अपनी भडास निकाली और ट्रोलिंग करने वालों के सामने अपना पक्ष रखा अंकिता बोली जो चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगती मैं उन्हें पॉलो नहीं करती लेकिन मैं दूसरों के आखाउंट पर जाकर उनको गालिया नहीं देती अंकिता ने कहा कि उन्हें ट्रोलिंग से कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन उनके पेरेंट्स जरूर इससे प्रभावित होते हैं अंकिता ने आगे कहा पेरेंट्स के लिए ये पचाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि लोग ऐसे क्यों गाली देते हैं और मैंने ऐसा क्या गलत किया जो लोग मुझे पर उंगली उठा रहे हैं वो मेरे रिष्टे को जानते ही नहीं थे शायद और अगर इतना ही आपको था प्यार तो अब क्यों आकर लड़ रहे हो पहले कहां थे आप लोग जब सारी चीज़ें खत्म हो रही थी हमारी लाइफ में आज मुझे बलेम किया जाता है पर मेरी कोई गलती ही नहीं है सबकी अपनी अपनी इमोटेव होती है लाइफ में सुशान्त हमेशा लाइफ में आगे बढ़ना चाहते थे और यही उन्होंने किया वो चला गया अपने रास्ते उसके लिए मैं गलत सावित होती है मुझे क्यों गालियां दी जाती है मैं क्या गलत किया आप लोग मेरी कहानी नहीं जानते तो मुझे ब्लेम करना बंद कीजिए। ये बेहत चुबता है। 6 साल भी लेशन में थे अंकिता सुशांत। अंकिता और सुशांत की नजदीकियां टीवी सीरियल पवित्र रिष्टा के दोरान बड़ी थी। इसके बाद दोनों 6 साल तक इन रिलेशनशिप में रहें लेकिन फिर 2016 में दोनों का ब्रेक अप हो गया। अंकिता को इस ब्रेक अप से उबरने में काफी वक्त लगा। अब ये हुए की जन नाम के एक बिजनेसमेन के साथ रिलेशनशिप में है। वहीं अंकिता से रिष्था तूटने के बाद सुश झाल झाल